नमस्कार दोस्तों, मैं prabhat tiwari स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल prabhat tiwari study iq पे। बड़ी खबर दोस्तों यहां पर निकल के सामने आ रही है, एनटीए नीट की काउंसलिंग आज से शुरू, और 450 नंबर वालों को मिल सकता है गवर्नमेंट कॉलेज। ठीक है, तो यहां पर बड़ी अपडेट बताई गई। जब से ये अपडेट आई आप लोगों के द्वारा बहुत ज़्यादा कॉल्स और क्वेरीज आने लगा कि सर हम कहां से काउंसलिंग कराएं और काउंसलिंग की प्रक्रिया कैसे होगी। तो सबसे पहले बताना चाहता हूं, काउंसलिंग की आपके जस्ट एक घंटे बाद वीडियो आने वाली है। पूरा काउंसलिंग का प्रोसेस, कितने नंबर पर आप काउंसलिंग कराएं और काउंसलिंग कराने पर अगर आप कॉलेज का चूज नहीं मिलता है तो आपका फीस रिफंड होगा या फिर नहीं होगा, उस वीडियो में सारी चीजें डिस्कस की जाएंगी। इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को दबा देना, जिससे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे तक पहुंचता रहे। सबसे पहले बच्चों मैं बताना चाहता हूं कि जो ये पेपर कटिंग सर्कुलेट की जा रही है, नीट की काउंसलिंग आज से शुरू होगी, बिल्कुल फेक है। अभी तक एनटीए ने कोई भी स्पष्टीकरण नहीं किया, ठीक है, तो ये बिल्कुल फेक है। जब तक एनटीए कोई नोटिस नहीं जारी करता तब तक हम नहीं मान सकते कि आप लोगों की काउंसलिंग आज से शुरू होगी। ठीक है, काउंसलिंग शुरू होने से दो या तीन दिन पहले आप लोगों को सूचित कर दिया जाता है कि आप लोगों की काउंसलिंग शुरू हो जाएगी। ठीक है, तो बिल्कुल ऐसा नहीं है, आज से आप लोगों की काउंसलिंग नहीं स्टार्ट की जाएगी और ये पेपर कटिंग बिल्कुल फेक है। बहरहाल जिनका भी 450 प्लस मार्क्स आ रहे हैं उनके गवर्नमेंट कॉलेज मिलने के बहुत ज़्यादा चांस बन रहे हैं। ठीक है, दूसरी बात दोस्तों, आप लोगों के लिए एक बेस्ट गेमिंग ऐप लाए हैं, एक बेस्ट गेमिंग एजुकेशन ऐप है जिसके माध्यम से दोस्तों आप टेस्ट दे करके, लाइव क्विज दे करके यहाँ पर आप लोग अपने स्कोर को चेक कर सकते हैं। चलिए उसके बारे में जानते हैं। आज मुझे मार्केट में एक बेस्ट एजुकेशन ऐप मिला। इस ऐप की खासियत ये है कि आप लोग इस ऐप को डाउनलोड करके दोस्तों लाइव टेस्ट दे सकते हो कि आपकी रैंक क्या है। आप हमसे भी लाइव जुड़ करके हमारे साथ लाइव टेस्ट दे सकते हो और आप लोग अपनी रैंक को चेक कर सकते हो किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं। ठीक है, आपको करना क्या है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हूँ, आपको क्यूडो नामक एक ऐप मिलेगा गूगल प्ले स्टोर पर, चाहे वहाँ से डाउनलोड करिए या फिर यहाँ पर लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हूँ वहाँ से डाउनलोड करिए। इसको डाउनलोड करने के बाद नंबर डाल के अपना साइनअप करने के बाद दोस्तों यहाँ पर इंटर बैटल ग्राउंड पर क्लिक करेंगे। इंटर बैटल ग्राउंड पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं किस प्रकार के टेस्ट देना चाहते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर देता हूँ जनरल स्टडीज़। ठीक है, चलिए मैं रीजनिंग का टेस्ट देता हूँ। चलिए इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। अब यहाँ पर दो ऑप्शन होते हैं, गो सोलो और हेड ऑन का। हेड ऑन खेलेंगे तो आप लाइव जुड़ जाएंगे। चलिए हेड ऑन मैं खेलता हूँ। आप मेरे साथ भी आ सकते हैं, टेस्ट दे सकते हैं, अपनी रैंक को चेक कर सकते हैं। सबसे बड़ी खासियत यह है किसी भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं, इसमें लाइव एमसीक्यू टेस्ट जुड़ेगा कि जो भी आपके आसपास है डायरेक्ट उनसे आपका हेड टू हेड भिड़ंत करा देगा। चलिए यहाँ पर आ गया है। अब यहाँ पर आपको 15 सेकंड का टाइमिंग मिलेगा। 15 सेकंड में टाइमिंग दोस्तों आपको यहाँ पर कथन दिया गया है और सही कथन चुके, ठीक है। तो यहाँ पर आपको जो भी आंसर सही लगता है मैंने इसका लगा दिया और मेरा ये सही हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर ऊपर आपकी रैंक दिखेगी, आपका कितना रैंक चल रहा है, और अगले ने यहाँ पर गलत दिया है माइनस चार कर दिया है। भारत के छोटे किसानों की जोत का आकार क्या होता है, तो यहाँ पर बताया गया है। तो एक हेक्टेयर से कम मैंने लगा दिया, लेकिन यहाँ पर पहला आंसर होगा एक से दो हेक्टेयर के बीच में, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दे दिया है, अगले क्वेश्चन को आप लोग देख लीजिएगा। निम्नलिखित में से किसकी सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में बदलने में अधिक दक्षता होती है, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पर कोई भी लगा देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने क्लोरेला लगा दिया, ठीक है। तो यहाँ पर ये सही हो गया है। अगले क्वेश्चन की ओर आपको मैं लिए चलता हूँ। अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने आ चुका है, मौद्रिक नीति के प्रथम उद्देश्य के बारे में सही कथन चुनिए। तो यहाँ पर आ, मैं लगा देता हूँ, चलिए फर्स्ट लगा देता हूँ, लेकिन इसका आंसर सही है, ठीक है। तो यहाँ पर देख रहे हैं किस प्रकार से आप लोग खेल रहे हैं। मैं गलत भी लगा रहा हूँ क्योंकि आप सभी को दिखाना चाहता हूँ कि गलत और सही आपको किस प्रकार से दिखाए जाएंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, तो इसको आप लोग पढ़ के कर सकते हैं। मैंने सूची लगा दिया, ये सही हो गया, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हैं ये ऐप की लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है और यहाँ पर आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं मैं जीत चुका हूँ। तो आप लोग अपनी ऑल इंडिया रैंक भी चेक कर सकते हैं लाइव में, ठीक है।